गश लोचा हो गया चेक में ना पूने में कट लगा दिया तो इस बैंक में पैसा लेना है इस बैंक में जाना पड़े हैं देखो मुझ का हालत कैसे बना रखा है किस ना किस ना हारे हारे ऑफ जुद्म विल्कम टॉ मैं नीड ब्लॉग तो गया तो मैं सोच रहा हूँ अभी घर का भी ब्लॉग्गिंश्रू कर दो क्योंकि आज कल में घर में ही रहता हूं तो गयस्मेश्म में तो मस्त नहाद हो के उट गया और अभी टाइम हो रहा है गया पुराने वाले जो ओफिस में जाना है एक्सपेरियंस लेटर लेना है और कुछ काम था वो करवा के आना है तो उसके बाद देखते हैं भाबना भी ओफिस गई है अगर मिल सकता हो तो मिल किया आ जाओंगा फिर फिर देखते दूसरा क्या करें तो पहले खाना खाले तो अच्छा दाल चाओल है तो दाल चाओल खाते हैं और फिर चलते हैं ओफिस फटा फट है दाल चाओल वैसे खा सकते हैं बहुत फेवरेट है दाल चाओल पीट के लिए बहुत ही अच्छा है तो फटा फट खाते दाल चाओल फटा पानी भर के लिए तो पानी तो पानी है खाता हूँ और फिर मिलता हूँ फाइनली खाना कंपलेट हो गया और कौन आ गया मेरे पास गाइस दामु को मैंने जब छोटा था तब लिया था और अभी ले रहा हूँ अभी दामु को ब्लॉगिंग पे तो कितने बड़े हो गया कि नाम है डामु दर तो गैस निकालता हो ओफिस के लिए ये ओफिस में जो काम है वो पूरा करता हूँ कौल आगया वावना की तो हमें फटाफट निकालता हूँ बै बाय ने की आगया तो गैस में लीचे आगया जाड़ी देखो कितनी गंदी हो गई है अब आपदा नहीं कि अच्छा कपुतर ने टटी कर दिए को कि अपने पहुश गया और अपना ओफिस था यह वाला तो मैं आफिस काम करता हूँ और चलेंगे बाब में के पस तो मैं अपना एक्सपीरियन्स लेटर और कुछ पैसा वाकिय था वो मैंने ले लिया और मैं अभी आफिस से निकल रहा हूँ मेरे को जाना है HDFC बैंक में तो बैंक जाते हैं और अपना चेक को कनवट करा दे और बहुत दिन बाद में ने जब दोस्तों से मिला ना पुराने ओफिस के दोस्तों से बहुत मज़ा है बहुत बाद चीज दिये और अभी टाइम हो गया चार बजी जाता हूँ बैंक में और सब्सक्राइब करें तो काउच में पहुच गया डिए से बैंक के सामने गस लोचा हो गया चेक मेना कोने में कट लगा दिया तो जिस बैंक में पैसा लेना है उस बैंक में जाना पड़ा आज ऐसे भी लग पाएगा और जमा भी कर दूँँगा तो कल है बैंक छुट्टी dusty bank और तो कल कि नहीं आएगा पैसा तुम्हे चलता हो भी पहले वावना अगी ये मिलने के लिए और भाया से लिखवाऊंगा चेक कि पहले चेक में लिख साफना नंबर और एकांट इस section में अपना करवा है आंपने एकांट नंबर नंगर नेम लिख से लिए चलता हूं群 मेंगर उदसे आफिए सवाँ ने एक जमा कैसे करें मेशीन में तो चलता हूं में घर के तरफ टाइम हो रहा है चार पचास तो मेरे को घर पहुचने में कम सकम लग जाएंगे चालिस नलेस मिनिट तो घर पाऊचते हैं तो जाते हैं तो जाते हैं मेरे को दिग्या है यह बेरिये बेज पूरी वाला दुकान है पर मैं souvent अबल ओर और हमने करा है ट्वेंटी की जब अब दूस बनाया है बेरपुरी तो टाप खट्र दलबा के तीखा करवा के डाना है ना तो बहुत मजा रहा है खाने बहुत इमधर बहुत गर्मी बहार धूपनी बहुत हो रहा है और कर्मी बहुत है सेप्टेमबर क्रोस करके अक्टबर पढ़ने वाला है फिर वी इतना गर्मी हो रहा है बहुत है तो पहले तो पानी मैंनी पीता हूँ और फिर दामो के साथ खेलूंगा और उसके अदो हो सकते हैं तो मंदिर जाओंगा थोड़ा साथ इसकुन मंदिर हमारे घर के पांस ही है तो साथ मंदिर जाओंगा या तो पार्गों में चले जाँगा मिनें से उठवा के दामो को लेके आगा और यह जूशन का फिर थोड़े दिर खेलते हैं और राधीका भी आरहे हैं यूशन का एल्किम धर यह इस तो कि लॉए और उसके बाद के तरुशेसिक पार्क जाने कम मैं के अगर सब्सक्राइब मुरूया कमने संब्सक्राइब कर और शुक्राइब कर लाद में में प्रूठी स&प्र्टा टॉर१ हईided बेई कंधरा दो खाना लगे यहारा हो वह बेखेश देखो मूं का हाला कैसे बना रखाए गुश्त भूर मंन फ Васा देखा को देखा ना रादी का थे उद्लिक नहीं खाना चाहे । क्ल doen खाला जाता है वह खाएंगे यह और और यहां तो अभी रादिका को बुलाएंगे घर में बहार से जब आया ना इतना गर्मी था तो मैं दो घंटे गिली सो गया था और अभी रात के बजी है साड़े साथ तो मैं अभी जाओंगा श्री निवस्पुरी वहाद से कुछ खाएंगे पीएंगे और दोस्ते मिला था एक तो मि करने और पर चलता हूं श्रीनिवस्पुरी दोस्ते मिल के आता हूं पहुंच गया श्रीनिवस्पुरी और हम यह जो रेडी लगाए ना इसमें से खाते हैं फ्रेंस प्राइज चौमिन बगार मुस्त बनाता है बिल्कुल और मेरा जो दोस्त है वह अभी वीडियो में आना प्राइज अब देख सकते हैं कितना कड़ा के और यह जो शौप है यह विक्की भाईया के नाम से यह शौप पास्चीत हो गया अपना खाना पीना भी कंप्लिट और आभी चलते घर एकिस साड़ना हो गया यह बेड़ो अटके बहुत रात हो गया और अब चलते घर घर आय कि हमने एक नए काम में स्टाट करेंगे असलिए ओनलाइन काम में स्टाट करेंगे इसलिए बहुत बामचीत करे थे और अभी देखते हैं क्या भावी ने में चावल बना रहा थे आँने देखा आ और गया बाजने मेट निकाल के रख दिया है तुसकत चावल है और साइद दीदी गर में से सब्जी भीजा है तो वही यह डाटे का सब्जी है और यह साइद अर्वी होगा मैंने तो सब्जी और डाटे सब्ध ले लिया और इसपर बढ़ जोते हैं कि गर फिलाल मेंबर का में भाई एर भावी खाएंगे तो मैं अकेला-केला खाऊंगा अभी क्योंकि दामु को भावी खिला रही है तो मैं अभी फटा-फट से खा लेता हूं तो मैं अपनी टेबल बेटके खाऊंगा इसका जो सब्जी है यह वाला सब्जी अर्वी का और इसके अंदर बड़ी डलाओ बड़ी है क्या कहते पता नहीं यह वाला सब्जी बहुत जावर्दस बनता है खाने के लिए आलू की तरह लगता है यह पूरा अगर कुछ-कुछ वाले में गाला पका लेता है गले में खुछ नहीं लगता है अभी रात के बज़रा है साड़ ग्यारा और मेरे को अभी वीडियो एडिटिंग करनी है तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लेगी तो लाइक कमें चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करना क्योंकि आप डेली ब्लॉग आने वाले हैं तो मिलते नेक्ट वीडियो में तब तक करें